दोस्तों, पपीते के बारे में कौन नहीं जानता है, चाहे बच्चे हो या बड़े, पपीता बड़े शौक से खाते हैं। पपीता इसके स्वाद के साथ इसके औषधीय गुणों के लिए भी जाना जाता है। पपीते में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं, जिसके चलते पपीते के पेड़ का हर हिस्सा हमारे लिए फ़ायदेमंद होता है। विशेषतः डेंगू या मलेरिया हो जाने पर यदि पपीते के पत्ते का रस का सेवन करते हैं तो हमारे प्लेटलेट्स बहुत जल्दी बढ़ने लगते हैं और डेंगू बहुत जल्दी ठीक हो जाता है। बहुत सारे लोगों को इसका ज्ञान नहीं होता है कि पपीते के पत्ते का रस कैसे बनाना चाहिए, इसे कितनी मात्रा में पीना चाहिए। तो आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है। आज की वीडियो में मैं आपको पपीते के पत्ते का रस बनाने की सही विधि बताने वाली हूँ। इसी के साथ इसे कौन पी सकता है, कौन नहीं पी सकता है और इसे कितनी मात्रा में पीना चाहिए तथा इसे आप कैसे स्टोर करके रख सकते हैं, ये सारी जानकारी देने वाली हूँ। आप इस वीडियो पर अंत तक बने रहे ताकि आपसे कोई भी जानकारी छूट ना पाए। पपीते के पत्ते में पैपिन नामक एंजाइम पाया जाता है जो हमारे पाचन तंत्र को मजबूत बनाता है। इसके अलावा इसमें अल्कलाइड की अधिक मात्रा होने के कारण ये हमारे बालों को झड़ने से भी रोकता है। पपीते के पत्ते में विटामिन ए, सी, ई, के और बी की भरपूर मात्रा होती है। आप चाहे तो पपीते के पत्ते का जूस, चाय या फिर इसकी चटनी बनाकर भी खा सकते हैं। इसका सेवन करने से आप कई तरह की बीमारियों से बच सकते हैं। इसी के साथ इसमें कैल्शियम भी अधिक मात्रा में होता है। इसमें फाइबर की भरपूर मात्रा होती है जो आपके पाचन को मजबूत करने में मदद करती है। यह आपके प्रोटीन को डाइजेस्ट करने में भी काफ़ी मदद करता है, जिसकी वजह से खाना अच्छी तरह से पचता है। आपके शरीर में जितने भी रोग हैं वह सब रोग पपीते के पत्ते के इस्तेमाल से दूर हो जाते हैं। इसके प्रयोग से घातक रोग जैसे कि कैंसर, दिल की बीमारी, डेंगू, मलेरिया, ब्लड शुगर व आंतों में बसे परजीवियों को नष्ट करने में सफलता मिलती है। पपीते की ताज़ा पत्तियां शरीर से डेंगू के विषैले जहर को निकालने में मदद करती हैं। इतना ही नहीं, पपीते के पत्ते का इस्तेमाल शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ाता है। पपीते की ताज़ा पत्तियों को पीसकर यदि हम इसका रस डेंगू के मरीज को पिलाते हैं तो इससे डेंगू बहुत जल्द ठीक हो जाता है तथा रोगी के प्लेटलेट्स बढ़ने लगते हैं। पपीते के पत्ते के रस में कैंसर रोधी गुण होते हैं। सर्जिकल कैंसर, ब्रेस्ट कैंसर, अग्नाशय का कैंसर, जिगर और फेफड़े के कैंसर को होने से रोकते हैं। इसके अलावा खराब बैक्टीरिया की ग्रोथ को भी रोकते हैं। कैंसर के रोगी के लिए पपीते के पत्ते का रस या काढ़ा पीना बहुत फायदेमंद होता है। पपीते की पत्तियों में 50 एक्टिव एंजाइम्स पाए जाते हैं जो हमारे शरीर को स्वस्थ रखने में काफ़ी मदद करते हैं। पपीते के पत्ते में सर्दी जुकाम से लड़ने की शक्ति होती है। ये रक्त में वाइट ब्लड सेल्स को कम करके प्लेटलेट्स को बढ़ा देती है। इसमें एंटी मलेरिया गुण पाए जाते हैं जो मलेरिया से लड़ने में बहुत लाभदायक होते हैं तथा मलेरिया को बढ़ने नहीं देते हैं। पपीते के पत्ते महिलाओं के लिए भी बहुत लाभदायक होते हैं। यदि आपको माहवारी यानी कि पीरियड्स के दौरान कोई समस्या रहती है, पीरियड्स खुलकर नहीं आते हैं, पीरियड्स अनियमित रहते हैं।
बहुत कम या ज़्यादा रक्तस्राव होता है, कमर में दर्द रहता है, पेट में दर्द रहता है, तो आप क्या करें, पपीते के पत्ते के रस का सेवन करें या फिर आप पपीते के पत्ते का काढ़ा बनाकर पी सकते हैं। काढ़ा बनाने के लिए आपको क्या करना है, एक ताज़ा पपीते का पत्ता ले लेना है, इसे अच्छे से धोकर इसके छोटे टुकड़े कर लेना है। एक गिलास पानी में इस पपीते के पत्ते के सारे टुकड़े डाल देना है। इसमें एक चौथाई छोटी चम्मच सेंधा नमक डालें, एक छोटा टुकड़ा इमली का डालें और इसे आधा शेष रहने तक पका लें। आधा शेष रहने के बाद इसे हल्का गुनगुना होने दें। हल्का गुनगुना होने के बाद आप इसे छान कर सुबह खाली पेट पिए। इस काढ़े का सेवन करने से आपको मासिक धर्म में होने वाली समस्याएं नहीं रहेगी। यदि किसी महिला को पीसीओडी की समस्या है, 21 दिनों तक सेवन करने से पीसीओडी की समस्या पूरी तरह से ठीक हो जाती है। जो लोग बार-बार बीमार पड़ते रहते हैं, एक बीमारी ठीक होते ही फिर दूसरी हो जाती है, दूसरी का इलाज करवाते हैं तो तीसरी हो जाती है। रोग प्रतिरोधक प्रणाली काफ़ी कमज़ोर होने की वजह से ऐसा होता है। यदि आप उन्हें पपीते के पत्ते का रस पिलाते हैं तो उनकी रोग प्रतिरोधक प्रणाली काफ़ी मजबूत बनेगी और वो बार-बार बीमार भी नहीं पड़ेंगे। मौसम चेंज होने पर भी जो लोग सर्दी, खांसी, जुकाम, फ्लू, अस्थमा, एलर्जी से परेशान रहते हैं, उनके लिए भी पपीते के पत्तों का रस पीना बहुत ही लाभदायक होता है। एनीमिया से परेशान लोगों के शरीर में रक्त की कमी होने के कारण चेहरा और शरीर पीला दिखने लग जाता है। उन्हें पीलिया नहीं होता, बल्कि उनके अंदर खून की कमी हो जाती है। इसके लिए पपीते के पत्ते का रस या काढ़ा सुबह शाम पीने से एनीमिया की शिकायत खत्म हो जाती है। पपीते के पत्तों का जूस ब्लड प्लेटलेट्स को बढ़ाता है, इसीलिए इसे रोज़ाना दो चम्मच लगभग तीन महीने तक पीने से खून की कमी दूर हो जाती है। जिन लोगों की नज़र कमज़ोर हो गई है या फिर मोतियाबिंद की समस्या हो रही है, ऐसे लोगों को पपीते के पत्ते का रस ज़रूर पीना चाहिए। इसके सेवन से मोतियाबिंद की समस्या समाप्त हो जाती है तथा आंखों की रोशनी भी बढ़ती है। पपीते के पत्ते में एंटीऑक्सीडेंट की मात्रा भरपूर होती है, जो कि हमें फ्री रेडिकल से लड़ने में मदद करती है। खराब डाइट और अस्वस्थ खाने की आदत से कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ सकता है। पपीते के पत्ते में फाइटोस्टेरॉल के रूप में जाना जाने वाला केमिकल होता है, जो खराब कोलेस्ट्रॉल के खिलाफ काम करता है और इस तरह से यह लीवर को फ्री रेडिकल से बचा कर रखता है। दोस्तों, अगर आपने पपीते के पत्तों को अपनी डाइट में शामिल करने का फैसला कर लिया है तो इससे पहले पपीते के पत्ते के फ़ायदे के बारे में पूरी जानकारी प्राप्त करें और इस जूस को कैसे बनाते हैं इसके बारे में भी जान लें। चलिए अभी पपीते के पत्ते का रस बनाने का सबसे सही तरीका जान लीजिए। हमें इस तरह से पपीते के ताज़े पत्ते ले लेना है। यदि आप एक डोज़ बना रहे हैं तो इससे छोटा पत्ता आपको चाहिए, लेकिन अगर आप पूरे दिन भर के लिए तीन डोज़ बनाना चाहते हैं तो आपको इस तरह से दो बड़े साइज़ के पत्ते ले लेना है। इन्हें दो से तीन बार साफ़ पानी से धो ले। हो सके तो थोड़े नमक मिले पानी में धो लीजिए ताकि इसमें कोई भी गंदगी ना रहे।
अभी इन पत्तों को छोटे टुकड़ों में तोड़ लीजिए ताकि इन्हें पीसने में आसानी हो। देखिए, हमने इन्हें इस तरह से तोड़ लिया है। अभी हम इन पत्तों को एक मिक्सर के जार में डालेंगे और इसमें आधा कप पानी डालेंगे, मतलब कि 100 एम एल पानी मैंने इसमें डाल दिया है। इसे अभी हम अच्छे से पीस लेंगे। इन्हें हमने पीस लिया है। अभी हम एक बड़ी सी छलनी लेंगे और इसकी मदद से इसे छान लेंगे। आप चाहे तो किसी कपड़े की मदद से भी इसे छान सकते हैं। देखिए, अभी हमारा डेढ़ कप रस बनकर तैयार है। डेढ़ कप यानी कि चाय के कप से डेढ़ कप। अगर थोड़ा ज़्यादा भी बन जाता है तो घर में बाकी लोग भी इसका सेवन कर सकते हैं, इससे कोई नुकसान नहीं होता है। इस रस को आप फ्रिज में दिन भर के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं। बहुत ज़्यादा मात्रा में रस बनाकर ना रखें क्योंकि ताज़े रस से ज़्यादा लाभ होता है। अभी हमारा पपीते के पत्ते का रस बनकर तैयार है। अभी आप ध्यान से सुनिए कि आपको किस पेशेंट को कितनी मात्रा में इसे देना है। यदि किसी को डेंगू या मलेरिया हो गया है तो ऐसे व्यक्ति को चाय का आधा कप यानी कि 50 एम एल रस दिन में तीन बार देना है, यानी कि डेढ़ सौ एम एल रस आपको दिन भर में उस व्यक्ति को पिलाना है। छोटे बच्चों को यदि आप इसे पिलाना चाहते हैं तो पाँच साल के ऊपर के बच्चों को आप इसे पिला सकते हैं। यदि बच्चा पाँच साल से ऊपर है तो आप उसे दो चम्मच रस दिन में तीन बार पिलाएं और यदि बच्चा दस साल से ऊपर है तो चार चम्मच रस दिन में तीन बार आप पिला सकते हैं। यदि बच्चा पंद्रह साल से ऊपर है तो आप बड़ों की मात्रा ही बच्चों को दे सकते हैं। पपीते के पत्ते का रस स्वाद में थोड़ा कसेला कड़वा सा होता है। यदि आप इसे नहीं पी पा रहे हैं तो आप इसे फलों के जूस के साथ मिलाकर भी पी सकते हैं, या फिर आप एक प्रयोग और कर सकते हैं। पपीते के पत्ते के रस में थोड़ी सी मिश्री या फिर शहद मिलाकर पिलाने से भी रोगी को लाभ होता है। सुबह, दोपहर और शाम हो सके तो खाली पेट इस रस को देने की कोशिश करें, क्योंकि खाली पेट देने से ये ज़्यादा असर करता है। यदि आप बिना पानी डाले केवल पत्तियों से रस निकालते हैं और इसे छान लेते हैं तो इस गाढ़े रस को आपको केवल एक से दो चम्मच की मात्रा में ही दिन में तीन बार सेवन करना है। इतना गाढ़ा रस आप आधा कप ना लें क्योंकि ये मात्रा ज़्यादा हो जाएगी। दोस्तों, मैंने जिस तरह से पपीते के पत्ते का रस बनाना सिखाया है, आप भी उसी तरह से बनाइए और इसे आजमाइए। इस रस को आप सुबह एक बार बनाकर दिन में तीन बार ले सकते हैं। आप इसे फ्रिज में भी स्टोर कर सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा रस ना बनाकर रखें, एक दिन की मात्रा आप बनाकर रख सकते हैं। चलिए अब जान लीजिए पपीते के पत्ते का रस और काढ़े का सेवन कौन कर सकता है और कौन नहीं कर सकता है। यदि आप गर्भवती हैं यानी कि प्रेग्नेंट हैं या फिर गर्भधारणा करना चाहती हैं, या आप फीडिंग मदर हैं यानी कि अपने बच्चे को दूध पिलाती हैं, तो आप अपने डॉक्टर के सलाह के बिना इसका सेवन ना करें। इसी के साथ यदि किसी व्यक्ति की हाल ही में कोई सर्जरी हुई हो या फिर किसी लंबी बीमारी से ग्रसित हो और कोई मेडिसिन चल रही हो, तो ऐसे पेशेंट बिना डॉक्टर की सलाह के इसका सेवन ना करें।
इस जूस का सेवन करने के बाद यदि आपको उल्टियाँ होती हैं, आपकी त्वचा पर खुजली होती है या किसी प्रकार की एलर्जी आपको नज़र आती है तो आप इसका सेवन तुरंत बंद कर दें। अगर आपको आज की हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों तक ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी इस असरदार जानकारी से लाभ हो सके। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे आने वाले नए वीडियोस की जानकारी तुरंत पाने के लिए बेल के बटन को भी दबा दीजिए। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए। नमस्ते।